बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे सारे? उम्मीद करती हूँ सारे खैरियत से होंगे। अच्छा जी, आपसे मैं एक और शेयर रेसिपी शेयर करने लगी जो weight loss में मैं यूज़ करती हूँ। वो है हरी मिर्च लिया है मैंने, धनिया लिया है, पुदीना लिया है, इसको मैं ब्लेंड करूँगी। आपने अपने chicken के हिसाब से मैरिनेट कर के कितनी आपकी chicken उस हिसाब से चीज़ें लेनी है। इसमें अब ऐड करने लगी हूँ मैं टू से थ्री टेबल स्पून योगर्ट की, दही की, और इसको हमें प्रॉपर ब्लेंड कर देना है। ये देखें, इस तरह ब्लेंड हो जाएगा। अच्छा जी, मेरे पास वन के जी chicken है, इसमें मैं ऐड करने लगी हूँ नमक। पहले मैं ऐड कर दूँ लहसुन अदरक जो है तकरीबन वन टेबल स्पून। ये देखिए मैंने मैंने ऐड कर लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी नमक। नमक आपने बिल्कुल हस्ब ज़ायका यूज़ करना है, बहुत ही अगर उससे भी कम यूज़ कर सकते हैं तो अच्छा है। कोई लोग तो उनको नमक ना फील हो खाने में तो वो फिर खाना उनको अच्छा नहीं लगता, क्योंकि नमक में वाटर रिटेंशन होती है तो इसलिए weight loss में ये इतना हेल्पफुल नहीं होता, तो हमें ज़रा कम यूज़ करना चाहिए। रेड चिली मैंने नहीं यूज़ की। अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है काली मिर्च और मैं ऐड करूँगी ज़ीरा। weight loss में जितना आप अपने खानों में ज़ीरा ऐड कर सके उतना ही बेस्ट है। ये देखिए ज़ीरा मैंने ऐड कर दिया। मैं इसमें मिक्सचर ऐड करूँगी जो मैंने ब्लेंड किया था। मेरे पास जूसर ब्लेंडर भी है, पर ये क्योंकि मैं ध्यान के खानों के लिए मंगवाया था तो अभी इसमें ज़रा मुझे सहूलत होती है, मैं ज़्यादातर ये यूज़ कर लेती हूँ। अब देखिए मिक्सचर कितना अच्छा लग रहा है, कितनी ग्रीनरी आ रही है मेरी चुक्कड़ के ऊपर। अच्छा ये हमने प्रॉपर तरीके से chicken मिक्स कर लिया है। ये आपने कुछ नहीं करना, अब इसमें ऐड करूँगी मैं बिल्कुल हाफ़ टी स्पून, आप देख लें, half table spoon sorry oil का, उसके अलावा नहीं कुछ भी। और आपने इसके बाद इसको जब खाना हो आपने इसको स्टीम देना। अभी तो मैं इसको मैरिनेट करके रख दूँगी, आपने जस्ट इसको बस रख के और उसको स्टीम दे देनी है। और इसके अलावा अगर आप गेस्ट वगैरह के लिए बनाना चाहते हैं तब आप इसमें स्पाइसेस ऐड करके इसको स्टीम देकर थोड़ा फ्राई कर लें। अगर फ्राई भी नहीं करने करना चाहते हैं तो आपने बस स्टीम देना है और ऊपर इसका चाट मसाला और लेमन डाल के आपने सर्व कर सकती हैं। मैं जब कोई स्पाइसी खाने का दिल करता है, जैसे इसमें ग्रीन चिली ऐड है ज़्यादा, तो मैं इसको स्टीम दे के ये खा लेती हूँ। ये बहुत हेल्पफुल होती है weight loss में, आप क्योंकि स्टीम होती है तो इसलिए आपको बिल्कुल परेशान होना नहीं है कि आप कैलोरीज गेन कर लेंगी। और ये जो मैं ये जो रिमेनिंग है इसको मैं चटनी के तौर पर यूज़ कर लूँगी। तो आगे भी वीडियो शेयर करती रहूँगी आपसे, दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।